Hello guys, today in this video I am going to share with you advanced English structure. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ advanced English structure के बारे में। गाइस, advanced English structure का यूज करके आप बहुत ही अच्छा English बोल सकते हो और आप अपने English में इम्प्रेसिव बना सकते हो। तो देखते हैं, पहला है गाइस on no account. इसका मतलब है किसी भी हालत में नहीं। अब गाइस on no account का आप किस सिचुएशन में यूज करोगे? जैसे मान लो दोस्तों सिचुएशन आपका ए है, जैसे मान लो आपने बोला कि किसी भी हालत में मैं वहां नहीं जाऊंगा, किसी भी हालत में तुम यहाँ नहीं आओगी, किसी भी हालत में मैं आपसे बात करना नहीं चाहती, किसी भी हालत में मैं वहां नहीं जाऊंगी। जब इस टाइप के सिचुएशन आ जाएगा तब आप वहां पे यूज करोगे on no account. क्लियर? जैसे यहाँ पे एक सेंटेंस है, किसी भी हालत में मैं उसको माफ नहीं करूंगी। तो सबसे पहले गाइस देख लेते हैं इसका रूल। सबसे पहले आपको यूज करना है सेंटेंस। अब सेंटेंस गाइस आपका कैसा भी हो सकता है, जैसा आपका सेंटेंस होगा उस टाइप से आप बनाओगे। एंड then आपको लगा देना है on no account. समझते हैं एग्जाम्पल से, किसी भी हालत में मैं उसको माफ नहीं करूंगी। तो सबसे पहले आपका रूल क्या कहता है? रूल कहता है कि आप सबसे पहले यूज करो सेंटेंस। सेंटेंस है मैं उसको माफ नहीं करूंगी। अब ये सेंटेंस है आपका फ्यूचर इंडेफिनिट का, और फ्यूचर इंडेफिनिट का आपका पॉजिटिव का रूल हो जाता है subject plus will plus verb की first form and then object. मैं उसको माफ नहीं करूंगी, तो इसका English बनेगा I will forgive him. अब ये नहीं की वजह से आप यहाँ पे विल के बाद नॉट नहीं लगाओगे, इसका मतलब है किसी भी हालत में नहीं। तो आपको यूज करना है लास्ट में on no account, on no account. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, I will forgive him on no account. It means किसी भी हालत में मैं उसको माफ नहीं करूंगी। अगला एग्जाम्पल है, किसी भी हालत में मैं वहां नहीं जाऊंगी। सबसे पहले यूज करना है सेंटेंस, ये भी सेंटेंस है आपका फ्यूचर इंडेफिनिट का, तो इसका English बनेगा I will go there. And then according to rule आपको यूज करना है on no account, on no account. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, I will go there on no account. It means किसी भी हालत में मैं वहां नहीं जाऊंगी। क्लियर?
अगला एग्जाम्पल है, किसी भी हालत में मैं उससे बात करना नहीं चाहती। तो सबसे पहले अकॉर्डिंग टू रूल आपको यूज करना है सेंटेंस। सेंटेंस है मैं उससे बात करना नहीं चाहती। अब ये सेंटेंस दोस्तों आपका कैसा है, ये सेंटेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट का, और प्रेजेंट इंडेफिनिट का आपका स्ट्रक्चर हो जाता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की fifth form and then object. मैं उससे बात करना नहीं चाहती, it means I talk to him. इसके बाद अकॉर्डिंग टू रूल आपको यूज करना है on no account, on no account. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, I talk to him on no account. It means किसी भी हालत में मैं उसे बात करना नहीं चाहती। अगला एग्जाम्पल है, किसी भी हालत में वह नहीं बदलेगा। तो सबसे पहले यूज करना है सेंटेंस। सेंटेंस है वह नहीं बदलेगा, ये भी सेंटेंस है आपका फ्यूचर इंडेफिनिट का, तो इसका English बनेगा he will change. इसके बाद अकॉर्डिंग टू रूल यूज करना है on no account, on no account. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, he will change on no account. It means किसी भी हालत में वह नहीं बदलेगा। अगला एग्जाम्पल है, किसी भी हालत में वह यहाँ नहीं आएगी। तो सबसे पहले अकॉर्डिंग टू रूल यूज करना है सेंटेंस। सेंटेंस है वह यहाँ नहीं आएगी, यह भी सेंटेंस है फ्यूचर इंडेफिनिट का, तो इसका English हो जाएगा she will come here, she will come here and then लगाना है on no account, on no account. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, she will come here on no account. It means किसी भी हालत में वह यहाँ नहीं आएगी। क्लियर। अगला देखते हैं, अगला है who the hell are you. Guys इसका मतलब है तुम होते कौन हो। अब दोस्तों who the hell are you आप किस सिचुएशन में यूज करोगे। जैसे मान लो दोस्तों मैं आपको एक सिचुएशन देती हूँ, जैसे मान लो आपने बोला कि तुम होते कौन हो मुझे डांटने वाले, तुम होते कौन हो उसे रोकने वाले, तुम होते कौन हो मुझे समझाने वाले। जब इस टाइप की सिचुएशन आ जाएगा तो आप वहां पे यूज करोगे who the hell are you. Clear. समझ लेते हैं इसका स्ट्रक्चर। सबसे पहले गाइस आपको लगाना है who the hell are you, इसके बाद लगाना है टू प्लस वर्ब की first form and then object, last में आपको क्वेश्चन मार्क यूज करना है। समझते हैं एग्जाम्पल से, तुम होते कौन हो मुझे समझाने वाले। तो सबसे पहले अकॉर्डिंग टू रूल आपको यूज करना है who the hell are you, who the hell are you. इसके बाद आपका रूल कहता है कि आप यूज करो टू, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म मुझे समझाने वाले, it means make me understand, तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, who the hell are you to make me understand. It means तुम होते कौन हो मुझे समझाने वाले। अगला एग्जाम्पल है तुम होते कौन हो मुझे डांटने वाले। तो सबसे पहले अकॉर्डिंग टू रूल आपको यूज करना है who the hell are you, who the hell are you. इसके बाद लगाना है टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है मुझे डांटने वाले, it means scold me. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, who the hell are you to scold me. It means तुम होते कौन हो मुझे डांटने वाले। अगला एग्जाम्पल है तुम होते कौन हो उसे रोकने वाले। तो सबसे पहले यूज करना है who the hell are you, who the hell are you. इसके बाद लगाना है according to rule to and then लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है उसे रोकना, it means stop him. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, who the hell are you to stop him. It means तुम होते कौन हो उसे रोकने वाले। क्लियर। अगला एग्जाम्पल है तुम होते कौन हो उसे बताने वाले। तो सबसे पहले अकॉर्डिंग टू रूल यूज करना है who the hell are you, who the hell are you, who the hell are you. इसके बाद यूज करना है टू एंड then लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है उसे बताना, it means tell him. यहाँ पे गाइस हम मानकर चल रहे हैं मेल, तो यहाँ पे हो गया हिम। यदि फीमेल मानते तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट हो जाता हर। क्लियर। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया who the hell are you to tell him. It means तुम होते कौन हो उसे बताने वाले। अगला एग्जाम्पल है तुम होते कौन हो मुझे कहने वाले। तो सबसे पहले अकॉर्डिंग टू रूल यूज करना है who the hell are you, who the hell are you. इसके बाद लगाना है टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है मुझे कहना, it means से मी। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, who the hell are you to say me. It means तुम होते कौन हो मुझे कहने वाले। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। I hope आपको ये समझ में आया होगा। तो आप who the hell are you and on no account से एक एक सेंटेंस कमेंट सेक्शन में बनाकर जरूर लिखें। Thank you.